जय हिंद दोस्तों। दोस्तों BPSC के लिए जो आपका सेट डेली बेस पे करवाया जा रहा है, अभी देखिए आप सुपर फास्ट तरीके से आप सेट लगाइए, जितना आप रिवीजन कर सकते हैं उतना आप अधिक यहाँ पे रिवीजन कीजिए। ये देखिए आपका जो प्लेटफार्म है यानी रुक्मिणी प्रकाशन का ये हम सेट करा रहे थे। अभी देखिए आज हम देखेंगे इसका सेट नंबर तेरह। इसमें आपका पंद्रह प्रैक्टिस सेट दिया हुआ है, दो सेट आपका और आएगा, वो आपका खत्म हो जाएगा। फिर आपका आखिरी में एक मास्टर वीडियो में आपको अपलोड कर दूंगा सुपर फास्ट तरीके से। अभी देखिए आपका एक किताब जो है मार्केट में लॉन्च किया गया है Edu teria वाला, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। देखिए ये आपका किताब जो है मार्केट में लॉन्च किया गया है, इसमें आपका अड़सठवीं BPSC से लेकर संबंधित आपका यहाँ पे सेट है और ग्यारह प्रैक्टिस सेट दिया गया। क्वेश्चन का लेवल बहुत ही तगड़ा है आपके BPSC के लिए, तो आपका जल्द ही आपका सेट करवाया जाएगा मार्केट से, आज मार्केट में अगर आपका आता है तो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न क्या है देख लेते हैं। ये आपका सुपर फास्ट रहेगा वीडियो, ठीक है, तो वीडियो को आप सुनिएगा आराम से, सभी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। पहला हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे समाज सेवा के लिए सेवा रत्न से सम्मानित किया गया है? आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा रतन टाटा, बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदल करके क्या रखा गया है? इसका नाम चेंज करके रखा गया है शिक्षा मंत्रालय, याद रखेंगे शिक्षा मंत्रालय, ऑप्शन नंबर बी। सरयू नदी के किनारे बिहार का कौन सा शहर जो है स्थित है? तो कौन सा शहर स्थित है दोस्तों? तो ये आपका छपरा हो जाएगा, याद रखेंगे छपरा यानी ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य में पहला हाथी पुनर्वास केंद्र जो है बनाया गया है? आंसर हो जाएगा हमारा क्वेश्चन नंबर फोर का ऑप्शन नंबर बी केरल, याद रखेंगे केरल यानी ऑप्शन नंबर बी। सतत पर्वतीय विकास शिखर सम्मेलन ग्यारह आयोजित जो है किया गया है, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा लेह में। कहाँ पे? लेह, ऑप्शन नंबर ए। जो पर्वत श्रेणी शेष अन्य से भिन्न है वह कौन सी है? तो वह कौन सी है बताइएगा। तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी अपलेशियन जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा अपलेशियन। राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस जो है कब मनाया जाता है? तो ये आपका मनाया जाता है दोस्तों दो दिसंबर को। ऑप्शन हमारा यहाँ पे सी सही हो जाएगा, आप इसको सबसे पहले याद रखेंगे। और बारह फरवरी को हम कौन सा दिवस मनाते हैं? तो राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस के रूप में मनाते हैं। और पाँच जून को हम क्या मनाते हैं? राष्ट्रीय पर्यावरण दिवस के, सॉरी विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में मनाते हैं, विश्व पर्यावरण दिवस। जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अनुसार बिहार के किस जिले में शहरीकरण जो है सर्वाधिक है? तो शहरीकरण जो है सर्वाधिक है, आंसर हमारा यहाँ पे सी हो जाएगा पटना में। क्या हो जाएगा? Patna, option number C. राष्ट्रीय खेल दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? राष्ट्रीय खेल दिवस तो ये हम मनाते हैं उनतीस अगस्त को, उनतीस अगस्त। अगर वही हम बात कर लेते हैं दोस्तों कि इक्कीस जून को हम क्या मनाते हैं, सभी को पता है, इक्कीस जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में मनाते हैं। और पंद्रह सितंबर को हम मनाते हैं राष्ट्रीय अभियंता दिवस, राष्ट्रीय अभियंता दिवस। तालिबान किस भाषा का शब्द है? देखिए तालिबान जो है दोस्तों हमारा एक प्रकार से पाश्तो भाषा का यहाँ पे शब्द है, ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा। भारत तथा पाकिस्तान के मध्य सीमा रेखा एक उदाहरण है किसका? तो आंसर हमारा हो जाएगा अध्यारोपित सीमा का हो जाएगा, ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। देखिए आगे हमारा प्रश्न है कि भारत का सबसे लंबा नदी रोपवे जो है निम्न नदी पर बनाया गया है, यानी कौन सी नदी पर जो है बनाया गया है? तो ये बनाया गया है आपका ब्रह्मपुत्र नदी पे। आंसर हमारा यहाँ पे सी सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस देश ने अगस्त 2022 में ताइवान के आसपास अपना अब तक का सबसे बड़ा सैन्य अभ्यास किया है? आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर तेरह का ए हो जाएगा चीन। भारत वन रिपोर्ट 2019 के अनुसार बिहार राज्य के किस जिले में वनावरण जो है सर्वाधिक है? वनावरण सबसे अधिक है तो ये आपका जमुई हो जाएगा। याद रखेंगे Jamui option number A. Calcium का परमाणु संख्या 20 है। कैल्शियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दर्शाने वाला सही विकल्प जो है निम्न में से कौन सा है? आंसर हो जाएगा दो आठ आठ दो, ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। निम्न में से किसने भारत सरकार अधिनियम 1935 को गुलामी गुलामी का अधिकार पत्र जो है कहा था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका जवाहरलाल नेहरू, याद रखेंगे डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। नमक सत्याग्रह के दौरान बिहार में लोगों ने नमक बनाने के साथ साथ किस कर के विरोध के द्वारा जो है सरकार का विरोध किया है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा चौकीदारी, याद रखेंगे चौकीदारी। ऑनलाइन जूट सॉरी ऑनलाइन जुए का निषेध और ऑनलाइन गेम का नियमन अध्यादेश 2022 जो है किस राज्य में लागू हुआ है? तो यह आपका कौन से राज्य में लागू हुआ है? तो यह आपका तमिलनाडु में, याद रखेंगे तमिलनाडु, ऑप्शन नंबर डी। निम्नलिखित में से किस कोच फैक्ट्री ने वायरस से लड़ने के लिए पोस्ट कोविड कोच जो है विकसित किया है? आंसर हो जाएगा हमारा option number C, rail coach factory जो कि कपूरथला, इसका आंसर हो जाएगा। केंद्रीय केंद्रीय रेशम उत्पादन अनुसंधान एवं प्रशिक्षण संस्थान निम्न में से स्थित है कहाँ पर? तो ये आपको देखने को मिलता है मैसूर में। कहाँ पे? मैसूर इसका सही आंसर हो जाएगा। नृत्य करती हुई नारी की कांस्य मूर्ति सिंधु सभ्यता के किस स्थान से प्राप्त हुई है? तो ये आपका प्राप्त हुआ है दोस्तों मोहनजोदड़ो से, याद रखेंगे मोहनजोदड़ो, ऑप्शन हमारा यहाँ पे सी सही हो जाएगा। देखिए टारगेट बैच के लिए आप सभी लोग को बता दिया जाए, टारगेट बैच जिसको जुड़ना है फटाफट जुड़ जाइए, क्योंकि टाइम आपके पास अधिक नहीं बचा है, क्योंकि जितना आप जुड़ेंगे आप सभी लोग के लिए ही हेल्प होगा। और जो आपका Edu teria का सेट आने वाला है वो भी आपका उसमें दिया जाएगा डिस्कशन के साथ, ठीक है। तो देखिए बाईस आपका बोला है किसने किसने कांग्रेस पर अनुनय विनय तथा विरोध की राजनीति करने का आरोप लगाया है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, बी जी तिलक, यानी बाल गंगाधर तिलक इसका उत्तर हो जाएगा। खासी एवं गारो भाषा बोलने वाली जनसंख्या पाई जाती है कहाँ पे? तो यह आपको देखने को मिलता है मेघालय में। कहाँ पे? मेघालय में। आर्य भारत में कहाँ पर आए हुए थे? देखिए आर्य की अगर हम बात कर लेते हैं तो आपका केंद्रीय एशिया हो जाएगा, केंद्रीय एशिया से ऑप्शन नंबर सी।
निम्न में से किसे भारत में फ्रांसीसी कंपनी का संस्थापक जो है माना जाता है? आंसर हो जाएगा हमारा कोलबर्ट। याद रखेंगे कोलबर्ट इसका सही उत्तर हो जाएगा। तारीख ए सुबुक्तगीन पुस्तक का लेखक कौन था बताइएगा। तो इसका जो पुस्तक का लेखक है दोस्तों आपका बेहाकी जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है असत्य है यानी गलत कौन सा है? तो देखिए गलत हमारा जो है ऑप्शन नंबर के हिसाब से हमारा ई यहाँ पे गलत हो जाएगा। अब इसको पढ़ लेते हैं। देखिए गुजरात का जो यहाँ पे दिया गया है तट बारह सौ चौदह दशमलव सात किलोमीटर लंबा है, ठीक है। तो आप इस पॉइंट को अच्छे से याद रखेंगे। और यहाँ पे देखिए लिखा गया है कि भारत के पश्चिमी तट कोंकण तट, कन, कन्नड़ तट एवं मालाबार तट में विभाजित हुआ है, तो आप इसको भी अच्छे से याद रखेंगे। और भारत के कुल यहाँ पे नौ राज्य से जुड़ा हुआ है, ठीक है, तट से जुड़ा हुआ है। इसमें से आपका यहाँ पे केरला, गोवा, गुजरात, कर्नाटक, पश्चिम महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु हो जाएगा। आगे है कि भारत में केसर का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? सभी को पता होगा। आंसर हमारा यहाँ पे डी हो जाएगा, जम्मू कश्मीर। लवण एवं फास्फोरस की प्रचुरता निम्न में से किस मिट्टी में पाई जाती है? तो ये आपको देखने को मिलता है कहाँ पे, मरुस्थलीय मिट्टी, ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। इसरो की मास्टर नियंत्रण सुविधा कहाँ पर है? ये कहाँ पर है बताइएगा। तो ये आपको कर्नाटक में देखने को मिलता है, Karnataka option number B. Pokhran द्वितीय का प्रशिक्षण जो है कहाँ पे किया गया है, सेकेंड का प्रशिक्षण, तो ये आपको कहाँ पे किया, मतलब कब किया गया है, माफ़ कीजिएगा, कब किया गया है, तो ये आपका उन्नीस सौ अंठानवे में किया गया है, वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे। ऑप्शन हमारा यहाँ पे ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने लापता होने, नेताजी सुभाष चंद्र बोस के लापता होने से जुड़े विभिन्न पहलुओं के अध्ययन के लिए गठित जांच आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो कौन थे अध्यक्ष बताइएगा। तो देखिए इसका आंसर आपका हो जाएगा M K Mukherjee. M K Mukherjee option हमारे यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। आगे देखिए मिलान करके बताना है, तो हम इसको फटाफट मिला मिलान करके देख लेते हैं। देखिए जो हमारा यहाँ पे दिया गया है कि एम सी मेहता, ये हमारा हो जाएगा ताजमहल संरक्षण एवं वकील हो जाएगा, ठीक है। सुंदरलाल बहुगुणा की बात कर लेते हैं तो आपका चिपको आंदोलन हो जाएगा। अनिल कुमार अग्रवाल ये आपके हो जाएंगे सी ई एस के संस्थापक एवं पत्रकार हो जाएंगे। और एस एस पी गोदरेज जो है आपके यहाँ पे गोदरेज जो दिया गया है गोदरेज, ये हमारा हो जाएगा वन्य जीव संरक्षण, इसका सही उत्तर हो जाएगा। निम्न में से कौन भारत के राष्ट्र राष्ट्रपति की इच्छा तक ही पद पर बना रहता है? आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ई, इसका सही उत्तर हो जाएगा। देखिए राज्यपाल और महान्यायवादी भारत के राष्ट्रपति की इच्छा तक ही पद पर बने रह सकते हैं, तो हमारा यहाँ पे राज्यपाल हो जाएगा और भारत का महान्यायवादी हो जाएगा, तो हमारा उत्तर जो है यहाँ पे एक से अधिक हो जाएगा। भारत में सर्वाधिक कॉफ़ी उत्पादक राज्य कौन सा है? तो हमारा उत्तर जो है दोस्तों कर्नाटक हो जाएगा, याद रखेंगे Karnataka option number B. International rating agency Goldman Goldman शख्स ने वित्तीय वर्ष 22-23 में भारत की आर्थिक विकास दर कितना रहने का अनुमान लगाया है? उत्तर हमारा हो जाएगा 5.9 परसेंट, ऑप्शन हमारा बी राइट हो जाएगा। 10 प्रतिशत नियम किससे संबंधित है? तो यह जो हमारा नियम है दोस्तों आपका ऊर्जा का खाद के रूप में एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर तक पहुंचना। आंसर हमारा डी सही हो जाएगा। शांति शांति काल में सर्वोच्च वीरता पुरस्कार जो है कौन सा है? आंसर हो जाएगा हमारा अशोक चक्र। अशोक चक्र इसका सही उत्तर हो जाएगा। यदि खाद्यान्नों का सुरक्षित संग्रह सुनिश्चित करना हो तो कटाई के समय उनका आर्द्रता अंश कितने प्रतिशत से अधिक नहीं होना चाहिए? अधिक जो है यहाँ पे नहीं होना चाहिए, तो इसका हो जाएगा उत्तर ऑप्शन नंबर बी, चौदह परसेंट जो है यहाँ पे नहीं होना चाहिए, ये आपका हो जाएगा। आगे है कि भारत में बैंकों द्वारा प्राथमिक क्षेत्र ऋणदा ऋणदान ऋणदान से किसको ऋण देने से है? तो ये हमारा हो जाएगा आपका दुर्लभ वर्ग हो जाएगा, लघु एवं छोटे उद्यम हो जाएगा और कृषि हो जाएगा। तो आंसर हमारा यहाँ पे डी सही हो जाएगा। मासिक अनुपात के आधार पर वेतन की प्रथा किस मुगल सम्राट ने आरंभ किया है? तो ये किसके द्वारा आरंभ किया गया है? तो शाहजहां के द्वारा ये शुरू किया गया है। ऑप्शन हमारा यहाँ पे बी सही उत्तर हो जाएगा। आगे है ध्वनि तरंगों की गूंज के लिए कौन सा कारण जो है जिम्मेदार होता है? कौन सा कारण जो है जिम्मेदार होता है? आंसर हमारा हो जाएगा परावर्तन। याद रखेंगे परावर्तन, ऑप्शन नंबर डी। निम्नलिखित में से किस धातु में अधिकतम ताप जो है चालकता होती है? अधिकतम ताप चालकता होती है। आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा चांदी। याद रखेंगे चांदी। निम्नलिखित देशों में से अफगानिस्तान के साथ किस देश की सीमा जो है नहीं मिलती है? तो बताइएगा। तो रूस का जो है यहाँ पे नहीं मिलता है, बाकी तुर्कमेनिस्तान का मिलता है, उज्बेकिस्तान का मिलता है और तजाकिस्तान का मिलता है। स्मार्ट मनी शब्द जो है किसके लिए प्रयोग किया जाता है? आंसर हमारा हो जाएगा 45 का option number D, credit card जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा, याद रखेंगे। पृथ्वी के वायुमंडल की अनुपस्थिति में आकाश कैसा प्रतीत होता है या फिर कैसा प्रतीत होगा? तो ये आपका प्रतीत जो होगा दोस्तों काला होगा। प्रथम बौद्ध परिषद कहाँ आयोजित जो है हुआ था? आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन के हिसाब से हमारा ई हो जाएगा। और स्थान पूछ रहा है तो राजगिरी होना चाहिए, जो कि हमारे ऑप्शन में नहीं दिया गया है। आगे हमारा प्रश्न है सिलिका जेल क्या है? देखिए सिलिका जेल की अगर हम बात कर लेते हैं 48 नंबर, तो हमारा सुखाने वाला पदार्थ है, सुखाने वाला पदार्थ ऑप्शन नंबर डी। निम्न में से किसे एक स्नेहक के रूप में भी प्रयोग किया जाता है? बताइएगा इसका आंसर क्या होगा। तो ये आपका ग्रेफाइट जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए बताइएगा।
आगे हमारा प्रश्न है कि भारत में गेंडे का प्राकृतिक निवास कहाँ पर है? जो प्राकृतिक निवास है दोस्तों काजीरंगा में देखने को मिलता है। अगर आपका काजीरंगा पूछा जाए किससे है तो आप बोल सकते हैं काजीरंगा जो है हमारा गेंडे से संबंधित है। निम्न में से कौन राष्ट्रीय विकास परिषद का सदस्य नहीं है? तो देखिए इसका उत्तर जो है हमारा भारत के राष्ट्रपति से नहीं है, बाकी नीति आयोग का सदस्य हो जाएगा, राज्यों के मुख्यमंत्री हो जाएगा और आपका यहाँ पे प्रधानमंत्री हो जाएगा। ठीक है, भारत के संविधान के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा देश के शासन के लिए शासन के लिए आधारभूत है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा राज्य की नीति निर्देशक तत्व जो है आपका यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस एक को अपने प्रभाव में सर्वाधिक स्फीतिकारी होने का संभावना है? तो बजट घाटे के वित्तीयन के लिए नई मुद्रा का सृजन हो जाएगा। आंसर हमारा यहाँ पे सी सही उत्तर हो जाएगा। आगे हमारा प्रश्न है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति सर्वप्रथम जो है कहाँ पे प्रारंभ हुआ था? तो यह हमारा जो प्रारंभ हुआ था दोस्तों सभी को पता ही होगा, मेरठ से आपका शुरू हुआ था। आंसर हमारा यहाँ पे ए सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा रोग जो है प्रोटोजोआ द्वारा होता है? प्रोटोजोआ द्वारा होता है तो आपका मलेरिया हो जाएगा। याद रखेंगे malaria option number B. Congress कार्यकारिणी समिति की बैठक में निम्नलिखित सदस्यों में से एक सदस्य भारत के नाजीवाद, फांसीवाद तथा साम्राज्यवाद विरोधी निश्चित रुख के कारण जो है जापान के विरुद्ध गुरिल्ला युद्ध की योजना के पक्ष में बहुमत जुटाने में सक्षम हुए, वे कौन थे? तो वे कौन थे बताइएगा। तो वे एक जवाहरलाल नेहरू थे। ऑप्शन हमारा यहाँ पे बी सही हो जाएगा। शाहजहां के शासनकाल में कौन सा विदेशी यात्री जो है भारत आया था? तो आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मनुची, इसका सही उत्तर हो जाएगा। भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान जो है स्थापित हुआ था, तो ये जो आपका स्थापित हुआ था बताइएगा इसका। तो देखिए इसका उत्तर हमारा जो है आपका डी हो जाएगा, नई दिल्ली में। नई दिल्ली ऑप्शन नंबर नई दिल्ली में स्थापित है। पेट्रोलियम गैस होती है, देखिए पेट्रोलियम गैस जो होता है दोस्तों ऑप्शन के हिसाब से हमारा यहाँ पे ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा। देखिए पेट्रोलियम गैस प्रोपेन होता है, उसके बाद हमारा यहाँ पे ब्यूटेन होता है, ये सब आपको देखने को मिलता है। स्पैम किस विषय से संबंधित शब्द है? तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कंप्यूटर से संबंधित हो जाएगा option number C. Cabinet mission की अध्यक्षता जो है किसके द्वारा की गई? तो आंसर हमारा हो जाएगा सर सर पी, यानी सर पी लॉरेंस जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। रेशम के कीड़े किन पर पलते हैं? आंसर हमारा हो जाएगा दोस्तों आपका मलबरी, मलबरी के पत्ते पर, ऑप्शन नंबर बी। निम्न में से भारतीय संविधान जो है किसकी गारंटी नहीं देता है? तो किसकी गारंटी जो है नहीं देता है, तो ऑप्शन के हिसाब से हमारा ई हो जाएगा। देखिए भारतीय संविधान उपरोक्त में से कोई विकल्प नहीं है जिसकी गारंटी जो है नहीं देता है, तो ऑप्शन के हिसाब से हमारा सभी यहाँ पे गलत हो जाएगा। पश्चिम बंगाल की कितनी अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं हैं? तो अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं की बात कर लेते हैं तो हमारा यहाँ पे तीन हो जाएगा। तो आप सभी लोग अच्छे से याद रखेंगे, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान। ठीक है, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान। निम्नलिखित में से कौन सा खनिज बिहार में उत्पादित किया जाता है? तो इसका सही आंसर बताइए क्या होगा दोस्तों। तो देखिए ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, इसका सही हो जाएगा। बोल रहा है कि इंडियन मिनरल्स ईयर बुक 2020 के अनुसार बिहार में उत्पादित होने वाला खनिजों में कोयला हो जाएगा और माइका हो जाएगा, कोयला, माइका, क्वार्टर्ज और ये बहुत सारा यहाँ पे बॉक्साइट भी देखने को मिल जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। आगे हमारा प्रश्न है कि आंध्र भोज की उपाधि किसने जो है धारण किया था? आंसर हमारा हो जाएगा विजयनगर राजा कृष्णदेव राय हो जाएगा, ऑप्शन हमारा बी सही हो जाएगा। CO2 उत्सर्जन एवं भूमंडलीय तापन के संदर्भ में U N F triple C के अंतर्गत उस बाजार संचालित युक्ति का नाम क्या है जो विकासशील देशों को विकसित देशों से प्रोत्साहन निधियां उपलब्ध करा, कराती है ताकि वे अच्छी प्रौद्योगिकी अपनाकर ग्रीन ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन कम कर सकते हैं। तो देखिए इसका उत्तर हमारा जो है सड़सठ का आपका यहाँ पे डी जो है सही हो जाएगा, स्वच्छ विकास युक्ति, स्वच्छ विकास युक्ति हो जाएगा। पुरालेख शास्त्र किसका अध्ययन है? पुरालेख शास्त्र, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए शिलालेख का। हिट रिफ्रेश किसकी आत्मकथा है? आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी सत्या नडेला का, Satya Nadella. Great Barrier Reef कहाँ पर है? तो ये आपको देखने को मिलता है प्रशांत महासागर, ऑप्शन नंबर डी। कार्य का मात्रक पूछ रहा है। देखिए कार्य का जो मात्रक है दोस्तों ऑप्शन के हिसाब से हमारा यहाँ पे ये हो जाएगा। देखिए कार्य का मात्रक जो होता है दोस्तों जूल एवं अर्ग होता है, जूल एवं अर्ग होता है, तो हमारा एक से अधिक हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसे अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का महानिदेशक जो है बनाया गया है? आंसर हो जाएगा अजय माथुर, याद रखेंगे अजय माथुर। बोल रहा है कि टेरिलीन, एथिलीन, लाइकोल, लाइकोल और किस अम्ल का संघनन जो है बहुलक है? तो यह आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा तेरेप्थेलिक अम्ल हो जाएगा। आंसर हमारा यहाँ पे 73 का ए सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, तो आगे हम प्रश्न देख लेते हैं। आगे है कि जैव सुरक्षा बायोसेफ्टी का कार्टाजेना प्रोटोकॉल निम्नलिखित केंद्रीय मंत्रालयों में से कौन कार्यान्वित करता है? तो बताइएगा। तो पर्यावरण एवं वन मंत्रालय हो जाएगा। आंसर हमारा यहाँ पे ए सही हो जाएगा। आगे है कि निम्न में से किसकी विशिष्ट ऊष्मा जो है सबसे अधिक है? विशिष्ट ऊष्मा, तो यह आपको देखने को मिलता है 75 नंबर है, तो हमारा जल का होता है, ऑप्शन नंबर डी। 25 डिग्री सेल्सियस तापमान निम्न में से किसके बराबर है? तो किसके बराबर है बताइएगा, तो ऑप्शन हमारा यहाँ पे ई सही हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए कैल्विन की बात कर लेते हैं दोस्तों, तो हमारा यहाँ पे 25 डिग्री तापमान दो सौ अंठानवे एक पाँच केल्विन के बराबर होता है, ठीक है, जो कि ऑप्शन में हमारा नहीं दिया हुआ है। आगे हमारा प्रश्न है, बोल रहा है कि रोल्ड गोल्ड एक मिश्र धातु किसके संघटक निम्नांकित में से कौन सा है? तो आंसर हमारा यहाँ पे ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा, ठीक है, ई इसका सही उत्तर हो जाएगा, कॉपर तथा एल्यूमिनियम, ठीक है, कॉपर तथा एल्यूमिनियम होगा। पौधों के आवश्यक पोषक तत्वों में एक तत्व हाइड्रोजन का स्रोत क्या है? तो इसका सही उत्तर हमारा यहाँ पे बी हो जाएगा, जल, इसका आंसर याद रखेंगे। निम्नलिखित में से कौन सी जल प्रबंधन युक्ति भारत में लागत का अधिकतम लाभ दे, देने वाली है? तो यह हमारा हो जाएगा वर्षा के जल का संचयन जो है सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा संसाधन किसी देश के लिए सबसे महत्वपूर्ण संसाधन है? तो यह हमारा हो जाएगा मानव संसाधन, याद रखेंगे मानव संसाधन, ऑप्शन नंबर बी। देखिए मिलाना है सूची वन और सूची टू को, तो रेडियो एक्टिविटा की अगर हम बात कर लेते हैं तो यह हमारा क्यूरी हो जाएगा, चुंबकीय क्षेत्र हमारा हो जाएगा टेस्ला हो जाएगा, ठीक है, और श्यानता जो हमारा दिया हुआ है आपका पॉइज हो जाएगा, प्रेरण गुणांक जो है यह हमारा हेनरी हो जाएगा, ठीक है। देखिए आगे हमारा प्रश्न है कि नाभिकीय रिएक्टर में निम्नलिखित में से किसे मंदक के रूप में जो है प्रयोग किया जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी ग्रेफाइट को। देखिए आपका वीडियो जो है सुपरफास्ट तरीके से इसलिए बनाया जा रहा है कि आप क्या है कि अधिक यानी कम समय में आप अधिक रिवीजन कर पाएंगे, ठीक है। अमर सरकार, अमर सरकार नामक पोर्टल निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने हाल ही में लॉन्च किया है? तो हाल ही में किसके द्वारा यह लॉन्च किया गया है दोस्तों? तो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी त्रिपुरा, इसका सही उत्तर हो जाएगा। डेस्कटॉप, डेस्कटॉप छपाई के लिए आमतौर पर किस प्रिंटर का प्रयोग जो है किया जाता है? आंसर हमारा हो जाएगा लेजर प्रिंटर, याद रखेंगे laser printer, option number A. निम्नलिखित में से कौन सा सूचना प्रौद्योगिकी की शब्दावली का भाग है? तो यह हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई। अब इसको समझते हैं। देखिए उपरोक्त में से सभी सूचना प्रौद्योगिकी की शब्दावली का भाग है, जिससे हमारा प्रोटोकॉल हो जाएगा, लॉगिन हो जाएगा, आर्ची हो जाएगा, ब्रांड विड्थ जो है यानी बैंड विड्थ जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा। आगे हमारा प्रश्न है कि बिहार के खड़ग खड़गपुर की पहाड़ी क्यों प्रसिद्ध है? तो ये हमारा क्यों प्रसिद्ध बताइएगा दोस्तों। तो देखिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा आपका 86 नंबर, ये हमारा हो जाएगा बॉक्साइट के लिए है। किसके लिए है? बॉक्साइट के लिए। निम्नांकित कथनों पर विचार कीजिए, निम्नांकित कथनों पर विचार कीजिए। तो इसका एक और दो सही हो जाएगा, यानी सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन किया है और Bhagat Singh Hindustan Republican Socialist Association के संस्थापक में से एक थे। तो आंसर हमारा यहाँ पे बी राइट हो जाएगा। बोल रहा है हमारा आगे प्रश्न बोल रहा है कि निम्न महापुरुषों में से कौन भारतीय जागृति का जनक जो है कहलाता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा राजा राम मोहन राय। ऑप्शन हमारा यहाँ पे सी सही हो जाएगा। चौरी चौरी सॉरी माफ़ कीजिएगा, चौरी चौरा घटना के समय महात्मा गांधी कहाँ थे?
तो जब चौरी चौरा घटना हो रहा था तो आप इसको पता ही होगा 1922 में, तो उस टाइम महात्मा गांधी जो थे दोस्तों आपके बारदोली में थे। आंसर हमारा यहाँ पे सी सही हो जाएगा। चुम्बी घाटी भारत के किस राज्य में स्थित है? आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई। देखिए चुम्बी घाटी सिक्किम राज्य में स्थित है, जो कि हमारा ऑप्शन में सिक्किम नहीं दिया गया है, ठीक है, तो सिक्किम आप याद रखेंगे। भारत का मानक समय रेखा किस राज्य या फिर राज्यों में कर्क रेखा को काटती है? तो इसका सही उत्तर हमारा यहाँ पे छत्तीसगढ़ हो जाएगा, याद रखेंगे Chhattisgarh, option number B. Telephone का आविष्कार किसके द्वारा जो है किया गया है? टेलीफोन का आविष्कार तो यह हमारा हो जाएगा Alexander Graham Bell, Alexander Graham Bell, option number D. Andaman और निकोबार द्वीप समूह में सबसे अधिक ऊंचाई वाली चोटी कौन सी है? तो सबसे अधिक ऊंचाई वाली चोटी के बारे में पूछ रहा है तो ये आपका सैडल पीक हो जाएगा, ऑप्शन हमारा डी राइट हो जाएगा। किस देश के स्वांते पैबो को चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार देने की घोषणा हुई है? तो यह हमारा हो जाएगा स्वीडन, याद रखेंगे स्वीडन जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है? सभी को पता है, यह हमारा 24 कैरेट का होता है, लेकिन ये चौबीस कैरेट का शुद्ध सोना जो है आभूषण नहीं बनता है, इसमें मिलाया जाता है, ठीक है। स्वतंत्र भारत में देश की प्रथम औद्योगिक नीति की घोषणा जो है किस वर्ष किया गया है? तो ये किया गया था 1948 में, वर्ष 1948, ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। आगे है, बोल रहा है कि मैकडोनाल्ड के सांप्रदायिक पंचायत ने किसे पृथक चुनाव क्षेत्र एवं आरक्षित सीटें जो है आवंटित की थी? तो आपका दलित वर्ग को हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। मानव बलि प्रथा का निषेध करने के कारण जो है अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह करने वाले जनजाति का नाम बताइए। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा हमारा खोंड हो जाएगा, याद रखिए Khond, option number B. India House की स्थापना कब, कहां और किसके द्वारा की गई है? 1905 ईस्वी के लंदन श्यामजी कृष्ण वर्मा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। छोटा नागपुर में विल्किंसन कानून जो है कब लागू हुआ है? तो ये जो आपका लागू हुआ है दोस्तों अठारह में, अठारह सौ सैंतीस, ऑप्शन नंबर सी। आगे हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन डलहौजी की सबसे भयंकर राजनीतिक भूल सिद्ध हुई है? तो ये आपका हो जाएगा अवध का अधिग्रहण, अवध का अधिग्रहण सबसे भयंकर राजनीतिक भूल सिद्ध हुआ है। आंसर हमारा डी सही हो जाएगा। काराकोरम, लद्दाख, पीर पंजाल, जास्कर एवं धौलाधार पर्वत श्रेणियां निम्न में से किस हिमालय की यानी हिमालय की किस पर्वत श्रृंखला में शामिल है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा 102 का बताइएगा, तो ये हमारा हो जाएगा पंजाब हिमालय का, याद रखेंगे पंजाब हिमालय का। मुगल सम्राट में नील उत्पादन का सर्वाधिक प्रसिद्ध क्षेत्र कौन सा था? नील उत्पादन का, तो ये हमारा हो जाएगा दोस्तों बयाना, बयाना इसका उत्तर हो जाएगा। शिवाजी ने मुगलों को अपना तीन चौथाई राज्य किस संधि के द्वारा जो है दिया है? तो पुरंदर, ऑप्शन नंबर ए। भारतीय स्वाधीनता विधेयक को राजकीय स्वीकृति जो है प्राप्त हुई थी, तो इसका सही आंसर हमारा हो जाएगा 18 जुलाई 1947। 18 जुलाई 1947। सत्रह सौ तिरानवे की स्थायी भूमि व्यवस्था के द्वारा भू स्वामित्व किसको मिला है बताइएगा। तो ये हमारा हो जाएगा जमींदारों को, ऑप्शन हमारा यहाँ पे ए राइट हो जाएगा। अमीर खुसरो किस शासक के दरबारी कवि थे बताइएगा, किस शासक के दरबारी कवि थे? तो यह हमारा हो जाएगा option number A Alauddin Khilji. Alauddin Khilji A हमारा सही उत्तर हो जाएगा। आगे हमारा प्रश्न है कि औरंगजेब द्वारा चलाए गए जिहाद का अर्थ क्या है? देखिए जिहाद का अर्थ है दारुल इस्लाम। आंसर हमारा यहाँ पे ए राइट हो जाएगा। किलिमंजारो है एक, देखिए किलिमंजारो की बात कर लेते हैं तो हमारा आग्नेयगिरी हो जाएगा, डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। मीर कासिम और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच झगड़े का मुख्य कारण क्या था? झगड़े का मुख्य कारण क्या था बताइएगा। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हमारा आंतरिक व्यापार पर लगे करों को लेकर के, डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। प्रशिक्षित का उल्लेख सर्वप्रथम मिलता है कहाँ में? तो इसका उत्तर हो जाएगा अथर्ववेद में, याद रखेंगे ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से कौन विश्व का सबसे बड़ा यूरेनियम का उत्पादक देश है? यूरेनियम का उत्पादक देश है, तो ये हमारा ऑप्शन नंबर ई इसका सही उत्तर हो जाएगा। देखिए इसमें आपका कजाकिस्तान यूरेनियम का सबसे बड़ा उत्पादक देश माना जाता है, जो कि हमारे ऑप्शन में नहीं दिया है। निम्नलिखित में से कौन सा कार्य स्थानीय स्वशासन के अधिकार क्षेत्र में नहीं आता है? तो नहीं आता है तो सार्वजनिक अनुसन यानी अनुशासन का रख रखाव ये आपका नहीं आता है। बाकी जनोपयोगी सेवा आता है, स्वच्छता आता है, सार्वजनिक स्वास्थ्य आता है। आगे है कि भारत के संविधान में कितने प्रकार की आपातकाल का प्रावधान है? तो इसका उत्तर हमारा हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, तीन प्रकार का, याद रखेंगे तीन प्रकार का। एमनेस्टी इंटरनेशनल एक संगठन है जो जुड़ा हुआ है किससे? तो ये जो हमारा जुड़ा हुआ है दोस्तों मानव अधिकार के संरक्षण संरक्षण से जुड़ा हुआ है। आंसर हमारा सी हो जाएगा। सरकार की प्रमुख योजना बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का उद्देश्य निम्न में से किस में सुधार करना है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी केवल दो, यानी बाल लिंग अनुपात इसका सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा पहला किला था जिसे शिवाजी ने जीता है? तो उत्तर हो जाएगा तोरण किला, याद रखेंगे तोरण यानी ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे हमारा प्रश्न है अक्टूबर 1940 में चलाए गए व्यक्तिगत सत्याग्रह करने के लिए किसे पहले नेता के रूप में जो है चयन हुआ था? आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा Vinoba Bhave, option number B सही आंसर हो जाएगा।
आगे है कि आर्य समाज के संस्थापक स्वामी दयानंद के गुरु निम्न में से कौन थे? तो ये आपके हो जाएगा Swami Virajanand, option number A. Aligarh आंदोलन के संस्थापक निम्न में से कौन थे? तो अलीगढ़ के बारे में पूछ रहा है तो यह हमारा हो जाएगा सैयद अहमद खां, सर सैयद अहमद खां। ऋग्वेद में सूक्तों की कुल वास्तविक संख्या कितनी है? तो सूक्त की अगर हम बात कर लेते हैं तो आंसर हमारा यहाँ पे एक हज़ार सत्रह हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। बुद्धों की ईश्वर के रूप में पूजने वाला बौद्ध संप्रदाय कौन सा है? तो बौद्ध संप्रदाय संप्रदाय जो है ये हमारा हो जाएगा महायान, याद रखेंगे महायान, ऑप्शन नंबर बी। इसमें हमारा मिलान करके बताना है तो देख लेते हैं, जैसे अलाउद्दीन खिलजी जो दिया गया है यह आपका बाजार व्यवस्था हो जाएगा। मुबारक खिलजी खलीफा की उपाधि धारण करने वाला है। मोहम्मद बिन तुगलक जो है ये हमारा हो जाएगा सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन, ठीक है। और फिरोज तुगलक हमारा हो जाएगा नहरों का निर्माण। किसके अनुसार मौर्य के शासनकाल में जहाजरानी पर का जहाजरानी पर राज्य का एकाधिकार था? तो इसका सही आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कौटिल्य का। किस केंद्रीय क्षेत्र प्रदेश ने क्षेत्र में निवेशकों को आकर्षित करने के लिए पहले खाद्य प्रसंस्करण शिखर सम्मेलन की मेजबानी किया है? तो इसका उत्तर हमारा लद्दाख इसका सही उत्तर हो जाएगा। किसी पौधों यानी पौधा पर पड़ने वाले सौर ऊर्जा का कितना प्रतिशत जो है पौधा में स्थापित होता है? उत्तर हो जाएगा एक percent, option number D right हो जाएगा। संजय गांधी जैविक उद्यान पटना निम्नलिखित में से किस कारण से प्रसिद्ध है? उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा गेंडा प्रजनन के लिए, गेंडा प्रजनन के लिए ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। आगे हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से उष्ण भूमि के स्वामी कौन थे? तो बताइएगा। देखिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा हमारा तुर्की मुस्लिम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। महात्मा गांधी ने राम राज्य की संकल्पना क्या थी? महात्मा महात्मा गांधी के राम राज्य की संकल्पना क्या थी? तो इसकी जो संकल्पना थी राज्य विहीन समाज, ऑप्शन नंबर सी। किस रंग द्रव्य की उपस्थिति के कारण जो है मानव के मल का रंग जो है पीला होता है? आंसर हो जाएगा यूरोबिलिन जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। निम्न में से कौन सी राजधानी डैन्यूब नदी पर स्थित नहीं है? तो आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी रोम। निम्नलिखित में से किस राज्य में नलकूपों द्वारा सिंचित भूमि क्षेत्र सबसे अधिक होता है? तो ये हमारा उत्तर जो है बत्तीस का हो जाएगा आपका Uttar Pradesh, option number C. उन्नीस सौ सैंतीस में बिहार विधानसभा के अध्यक्ष के रूप में निम्नलिखित में से कौन निर, निर्विवाद था?
बताइए इसका उत्तर क्या हो जाएगा? तो तैंतीस का सही उत्तर हमारा राम दयालु सिंह हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। बिहार में निम्नलिखित में से कौन सा ऑक्सबो आकार का झील है? तो करेक्ट आंसर आपका थर्टी फोर का हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा कांवर झील। याद रखेंगे कांवर झील। यूरोपीय संसद ने निम्न में से किस देश को आतंकवाद प्रायोजक देश घोषित किया है? तो यह आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए रूस। याद रखेंगे रूस। किस कारण से तरल पदार्थों के क्वथनांक में भिन्नता होती है? तो आपका दाब में भिन्नता हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अम्ल जब किसी धातु से प्रतिक्रिया करता है तो आवश्यक रूप से देता है, तो ये आपका हो जाएगा हाइड्रोजन। याद रखेंगे हाइड्रोजन, ऑप्शन नंबर बी। भारत में जनसंख्या वृद्धि के प्रमुख कारण क्या हैं? देखिए प्रमुख कारण की अगर हम बात कर लेते हैं तो आंसर हमारा यहाँ पे ये हो जाएगा जन्म दर में वृद्धि किंतु मृत्यु दर में कमी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा प्रश्न क्या है कि चिली में कौन सा मरुस्थल जो है अवस्थित है, बताइएगा। तो ये हमारा हो जाएगा अटाकामा। याद रखेंगे अटाकामा जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे हमारा प्रश्न है, बोल रहा है कि बिहार के किस जिले के बिंदेश्वर पाठक को निक्की एशिया पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो इसका सही आंसर जो है हमारा यहाँ पे वैशाली हो जाएगा। याद रखेंगे वैशाली, ऑप्शन नंबर ए। तो दोस्तों आप सभी लोग का यहीं पर सेट समाप्त होता है। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और टारगेट बैच में फटाफट आप सभी लोग वहाँ पे ज्वाइन हो जाइए। और ये आपका वीडियो जो था आपका सुपर फास्ट था, आप सभी लोग कम समय में अधिक प्रश्न लगाए होंगे। तो बताइएगा वीडियो कैसा लगा है आप सभी को। तो चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो में, आज के लिए इतना ही। जय हिंद।